आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, StudyGlows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। 24 अगस्त के current affairs आपके सामने हाजिर हैं। तो हम बात करेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले तो पॉर्न एडिक्शन को ख़त्म करने का शानदार कोर्स हमारा लाइव है। तीन लेवल्स इस बार हमने डिफाइन किए हैं। कोर्स सिर्फ और सिर्फ पाँच सौ रुपये का है, नौ महीने की वैलिडिटी और छः सितंबर से आपकी वैलिडिटी काउंट होगी। तो चैलेंज कूपन कोड यूज़ करें। तो आज हम ये पांच current affairs की बात करेंगे। तो सबसे पहले तो ट्रेड डेफिसिट विद चाइना। आपको पता है चाइना हमको बर्बाद कर रहा है। 2014 से लेकर 15 तक भारत का जो ट्रेड डेफिसिट है, डेफि-, ट्रेड डेफिसिट क्या होता है कि जित आप देखिए बेचते हो खरीदते हो, तो कितना बेच रहे हो कितना खरीद रहे हो, ठीक है भाई। जाहिर सी बात है कि अगर आप चाइना से ज़्यादा खरीद रहे हो और कम बेच रहे हो तो आपका, आप तो घाटे में जाओगे, और अगर ज़्यादा खर-, बेच रहे हो कम खरीद रहे हो तो भाई आप फायदे में होगे। तो अगर घाटे में जाओगे तो डेफिसिट हो गया, कमी हो गई। तो चाइना से ट्रेड डेफिसिट जो है वो बढ़ रहा है। अब जो कंपाउंडेड एनुअल ग्रोथ रेट है, मतलब कितने, कितने ग्रोथ रेट से जो है वो डेफिसिट बढ़ रहा है, वो 2004 से तो 13 तक 42.85% बढ़ा और 2014 से 15 तक तेईस, चौबीस तक 6.45% बढ़ा। तो ये एक अच्छी खबर है कि पिछले 10 सालों में हमारा ट्रेड डेफिसिट कम बढ़ा है, लेकिन फिर भी दोस्तों दिक्कतें बहुत ज़्यादा हैं। अभी भारत जो वहाँ से, भारत जो बेचता है वो 16.65 बिलियन डॉलर का भारत चाइना को बेच रहा है, और जो हम खरीद रहे हैं वहां से वो one zero one point seven five billion dollar तक का है। तो ट्रेड डेफिसिट पचासी बिलियन डॉलर का है, आप देख सकते हो। भारत का सबसे बड़ा ट्रेडिंग पार्टनर है चाइना, और बायलैटरल ट्रेड जो है वो लगभग एक सौ अट्ठारह point four U S billion dollar का है। क्या क्या हम खरीदते हैं भाई, जाहिर सी बात है pharmaceutical, raw material, capital goods, electronic, mobile phone component, ये सब आप देख ही सकते हो ना। टेलीकॉम से लेकर पावर सेक्टर तक हम चाइना से चीज़ें खरीद रहे हैं। अब वही है कि मेक इन इंडिया बनाना है तो फिर चाइना को हटाना है। तो जो इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट्स के एक्सपोर्ट्स में राइज देखने को मिला है, मतलब इंपोर्ट्स में राइज देखने को मिला है, कंप्यूटर हार्डवेयर, ये जाहिर सी बात है कि भारत भाई इतनी टेक्नोलॉजिकली चीज़ें कोई क्यों खरीदेगा देश, जब उसका ट्रांसफॉर्मेशन हो रहा है, जब वो डिजिटली एम्पावर्ड हो रहा है, तो ये हमको साफ-साफ दिखाता है। फिर उसके बाद डोमेस्टिक डिमांड और सप्लाई, तो भारत देखिए, भारत जो है, भारत में डोमेस्टिक सप्लाई इतनी ज़्यादा नहीं है, डिमांड बहुत ज़्यादा है और डोमेस्टिक सप्लाई इतनी नहीं है कि हम उसको मीट कर पाए, तो इसीलिए हम बाहर से मंगाते हैं। तो 2014 से लेकर 2023 तक जो इंपोर्ट है चाइना से वो पीक हुए थे 2017-18 में 76.38 बिलियन डॉलर, उसके बाद फिर पैंसठ बिलियन डॉलर पे 2020-21 में गिरे थे ये, ठीक है। तो सरकार बहुत सारे इनिशिएटिव ले रही है, जैसे मोबाइल फ़ोन इंपोर्ट्स की अगर बात करते हैं तो अड़तालीस हज़ार करोड़ से 2014 में जो अड़तालीस हज़ार करोड़ था वो सीधा साढ़े सात हज़ार करोड़ पे गिरा है। ऐसे ही केमिकल और ऑर्गेनिक फर्टिलाइजर में भी हमको देखने को मिलेगा। कितना स्पेस सेक्टर हमारी जीडीपी में कंट्रोल कंट्रीब्यूट करता है, तो paper three science and tech के लिए सुपर इंपॉर्टेंट है। तो भारत का जो स्पेस सेक्टर है 24 बिलियन डॉलर के करीब ये कंट्रीब्यूट करता है, मतलब बीस हज़ार करोड़, छियानवे हज़ार जॉब्स हैं जो ये देता है।
और एक तरीके से नेशनल स्पेस डे मनाया गया था तेईस अगस्त को। तो पहली एनिवर्सरी थी थी चंद्रयान थ्री की, पिछले साल आपको याद होगा कि प्रधानमंत्री मोदी जी ने इसको अनाउंस किया था। तो इसरो और Indian economics research firm Eco One ने इसको पूरा कंडक्ट किया, इस स्टडी को कंडक्ट किया है। और एनालिसिस यही बता रहा है कि आखिरकार सोशियो इकोनॉमिक इंपैक्ट क्या रहा जो स्पेस सेक्टर भारत में ना 2014 से लेकर 2023 तक पिछले 10 सालों में, तो क्या हुआ। तो सबसे पहली बात तो ये है कि 13 बिलियन डॉलर तक इन्वेस्टमेंट आया पिछले 10 सालों में। एट्थ लार्जेस्ट स्पेस इकोनॉमी है और अभी सेक्टर में 700 कंपनीज हैं और 200 तो इसमें स्टार्टअप्स हैं। रेवेन्यू की बात करें तो 6.3 बिलियन डॉलर का है, जो कि 1.5% है पूरी दुनिया का। नेविगेशन से 26%, सबसे ज़्यादा सैटेलाइट कम्युनिकेशन 54%, लॉन्च सर्विसेज 11% और बाकी स्पेस सेक्टर जो है वो टेलीकॉम, आईटी और एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस आप देख ही सकते हैं तीनों 25%, 10% और 7% इसने भी कंट्रीब्यूट किया है। आप देखिएगा आगे आने वाले समय में बहुत सारी स्पेस कंपनीज आएंगी जो इसरो को बहुत ज़्यादा स्ट्रेंथन करेंगी, ठीक है ना। और जितने भी स्टेक होल्डर्स हैं वो यही सोच रहे हैं कि भारत का स्पेस मार्केट जो है वो बहुत ही ज़्यादा इमर्जिंग है और आगे अगर हम यहाँ पे इन्वेस्ट करते हैं तो हमको अच्छे रिटर्न्स आएंगे। S C S T community पे जुडिशरी ने क्या बोला है, पेपर टू के लिए सुपर इंपॉर्टेंट है। तो तेईस अगस्त का जो जजमेंट था उन्होंने सुप्रीम कोर्ट ने, क्योंकि इसको लेकर काफ़ी ज़्यादा प्रदर्शन हुए पटना में, आपने देखा कि कैसे एस सी एस टी में आप क्रीमी लेयर ला सकते हो, तो बताया कि भाई देखिए हम इंसल्ट नहीं करना चाह रहे थे, याद रखिएगा। तो ये बहुत गलत है। शेड्यूल ट्राइब्स और शेड्यूल कास्ट का जो प्रिवेंशन एक्ट है, prevention of atrocities act 1989, S C S T act, तो हम ऐसा नहीं कि हम इंसल्ट करना चाह रहे थे, आप समझिए। तो जजमेंट जो है वो मनोज मिश्रा और जेबी पारदीवाला ने, वही जस्टिस जेबी पारदीवाला जो अभी इस समय कोलकाता रेप केस की भी सुनवाई कर रहे हैं along with our chief justice of India. Shajan Skaria को एंटीसिपेटरी बेल दी थी, जो कि एक यूट्यूब चैनल मरुनदम मलयाली के एडिटर और पब्लिशर हैं। अब इन्होंने बताया कि केरल के जो एमएलए पीवी श्रीनिजन हैं उनके खिलाफ बहुत गलत बात बोली जो एसटी कम्युनिटी के आते हैं। तो 1989 के तहत, 1989 में जो एक्ट था उसके सेक्शन थ्री वन आर और थ्री वन यू के तहत अगर आप ऐसे पब्लिकली या कुछ भी ऐसा S C S T members को कुछ भी गलत बोलते हो ना तो दिक्कत हो जाएगी, यानी कि हेट्रेड आप फैला रहे हो इनकी कम्युनिटी के खिलाफ। इंसल्ट हमेशा ऑफेंस नहीं होती है, तो कोर्ट ने ये भी बोला कि देखिए इंसल्टिंग या इंटिमिडेटिंग ऐसा नहीं कि वो ऑफेंस है, याद रखिएगा। तो अगर एक्ट को अप्लाई करना है तो इंसल्ट या इमिटेशन जो है वो विक्टिम की कास्ट आइडेंटिटी से रिलेट करना चाहिए, ठीक है। तो इंसल्ट जो है वो विक्टिम की जो S C S T identity है उससे you know it must be intended with this, और अगर ऐसा होगा तो फिर ये गलत होगा। कास्ट बेस्ड ह्यूमिलेशन पे जस्टिस जे बी पारदीवाला ने कहा कि देखिए अगर मान लीजिए कि अनटचेबिलिटी प्रैक्टिसेस हैं या कास्ट सुपीरियोरिटी का आइडिया है, अगर वो मान लीजिए कि वो इसके अंडर आ रहा है या प्योरिटी या पॉल्यूशन का मामला है वो इसके अंदर आ रहा है, तो ये बहुत गलत है, आप समझ रहे हो।
और इस सकारिया केस में हमारे पास एविडेंस नहीं है कि ऐसे जो डेरोगेटरी मार्क्स जो है वो दिए गए, क्योंकि श्रीनिधि जो एमएलए हैं उनकी एससी आइडेंटिटी थी, तो we have no such evidence. Court ने ये भी बोला कि हमको कोई ऐसा एविडेंस नहीं मिला इनके वीडियो पे जो एनमिटी, हेट्रेड या फिर इल विल जो है वो एस सी एस टी कम्युनिटी के खिलाफ प्रमोट करता हो, तो इनको समझना पड़ेगा। तो लीगल प्रोटेक्शन यहाँ पे दी गई है एस सी एस टी को कि कोई भी ऐसा ना हो कि यहाँ पे इन पर हमला कर सके। भारत के डेवलपमेंट में एग्रीकल्चरल कृषि का क्या रोल है, तो पेपर थ्री एग्रीकल्चर के लिए सुपर इंपॉर्टेंट है। दो हज़ार सैंतालीस का विजन क्या है भारत का, एक डेवलप्ड नेशन बनना है, याद रखिएगा। और एग्रीकल्चर पे फोकस किए बिना हम इसको नहीं अचीव कर पाएंगे। तो सबसे पहले तो हमको प्रिसिशन फार्मिंग, क्रॉप यील्ड को बढ़ाना है, रिसोर्स को कम से कम वेस्ट करना है, genetically modified crop crop is the key. Irrigation technique, जैसे बहुत सारा पानी वेस्ट हो जाता है, ऐसा हमको नहीं करना है। प्रधानमंत्री किसान योजना जो है वो अभी अठहत्तर लाख हेक्टेयर जो इसको पूरा कवर कर रही है और तिरानवे हज़ार करोड़ जो है वो दो हज़ार इक्कीस से लेकर छब्बीस तक अलॉट हुआ है। क्लाइमेट चेंज की बात करें तो हमको अनसीजनल रेन से एक्सट्रीम वेदर की आपको पता है कि वेदर है और क्लाइमेट चेंज जो हो रहा है जिसकी वजह से कृषि सबसे ज़्यादा खतरे में है। कभी इतनी बारिश हो जाती है कि खेत बर्बाद हो जाते हैं, कभी बारिश ही नहीं होती तो भी खेत बर्बाद हो जाते हैं। लगातार सॉइल डिग्रेड होती जा रही है पॉल्यूशन की वजह से, फर्टिलिटी पानी ना मिलने की वजह से, ओवर ग्रेजिंग की वजह से बहुत दिक्कतें हैं। और उसके बाद किसान आत्महत्या करता जा रहा है, उसके पास भी बहुत सारी दिक्कतें हैं, मार्केट का एक्सेस नहीं है उसके पास। तो प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना है, एक लाख पैंतालीस हज़ार करोड़ जो है वो मतलब सॉरी एक लाख पैंतालीस हज़ार करोड़ बोल रहा हूँ, हाँ ठीक तो है, सही है, एक लाख पैंतालीस हज़ार करोड़ जो है अगर मतलब क्लेम्स जो है वो इससे एक्सीड हुआ है, समझ रहे हो, फाइनेंशियल प्रोटेक्शन दिया गया है अगर क्रॉप लॉसेज आपके हों, टोटल क्लेम इतने आए हैं तो बहुत अच्छी बात है। नाम फिर आपको पता है कि नेशनल एग्रीकल्चरल मिशन तेरह सौ इकसठ मंडीज को मंडीज को इसको डिजिटाइज किया गया है। आपको पता ना किसान जो है वो मंडी में अपने अगल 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 बगल जो मंडी होती है वहाँ पे किसान जो है वो अपने जो भी उसने उगाया है वो वहाँ पे ले जाता है और उसके बाद सरकार उससे खरीद खरीद लेती है एमएसपी पे। तो अभी जैसे क्या होता है ना, कई बार मंडी 200-300 किलोमीटर तक दूर होती है, तो बिचौलिए आ जाते हैं, आड़तिया जिनको बोलते हैं, उनको दे देते हैं, वो कम दामों में ले जाते हैं, ज़्यादा में बेच देते हैं। तो इसीलिए इसको डिजिटाइज करना था, तो e NAM electronic national agricultural market ये लाया गया ताकि अच्छा खासा ट्रेड जो है वो किया जाए। और फिर पीएम किसान जिसमें छः हज़ार रुपये जो है वो लगभग ग्यारह करोड़ अस्सी हज़ार फार्मर्स, अस्सी लाख फार्मर को अभी तक दिए जा चुके हैं। सॉइल हेल्थ कार्ड भाई अभी तक तेईस करोड़ सॉइल हेल्थ कार्ड जो है वो डिस्ट्रीब्यूट किए जा चुके हैं। एग्रीकल्चरल इंफ्रास्ट्रक्चर फंड है जो कि एक लाख करोड़ के करीब जो है वो अड़तीस हज़ार प्रोजेक्ट्स को एलोकेट किए जा चुके हैं। फूड डिमांड बढ़ने वाली है two point eight five percent annually. Population growth जो है वो लगभग दो सौ दो हज़ार चालीस तक एक सौ साठ करोड़ हो जाएगी हमारी। और जीडीपी का कंट्रीब्यूशन ये सात से आठ परसेंट तक दो हज़ार सैंतालीस में गिर सकता है, तो ये बहुत डेंजरस चीज़ है। फूड ग्रेन डिमांड भी हमारी फोर सीट मतलब चालीस करोड़ से तिरालीस करोड़ तक टन्स में जाने वाली है। तो इसीलिए इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत है, इंफ्रास्ट्रक्चर की ज़रूरत है, पॉलिसी पॉलिसी की ज़रूरत है और बजट में तो 20 लाख करोड़ के आसपास एग्रीकल्चरल क्रेडिट जो है वो दिया ही है। आखिरी हमारा current Affairs देख लेते हैं भैया। सेबी ने बोला कि पाँच साल का बैन अनिल अनिल अंबानी और बाकी चौबीस पे हम लगाने वाले हैं। तो इसमें रिलायंस होम फाइनेंस लिमिटेड अब ये इनको एक्सेस नहीं कर पाएंगे। 25 इंडिविजुअल्स पे 25 करोड़ का जुर्माना लगाया है। Reliance Unicorn Enterprises, Reliance Exchange, sorry Exchange Next, Reliance Commercial Finance, Reliance Cleangen, Reliance Business Broadcast News Holdings और रिलायंस बिग एंटरटेनमेंट। तो होम फाइनेंस को ही छोड़ के बाकी सब जगह आप समझिए कि बस जो रिलायंस होम फाइनेंस है छः महीने के अंदर, छः महीने तक आप यहाँ पे नहीं आ पाओगे और छः लाख रुपए जो है आपको देने पड़ेंगे। फ्रॉड, क्योंकि भाई देखिए स्कीम जो है तो फ्रॉड थी, सेबी ने ये पाया, पाया कि बहुत सारी जो होम फाइनेंस में आपने स्कीम चली फ्रॉड थी, जिसमें आप फंड्स जो है R R H F R H F L के जो फंड है वो आप डाइवर्ट करते थे, लोन से आते थे लेकिन आप ऐसे लोगों को देते थे जो सही नहीं थे, गलत लोगों को देते थे लोन्स के फंड्स, तो वो सही नहीं है और इसीलिए हम आपके ऊपर जो है वो बैन लगा रहे हैं। तो ऑडिट किया और ऑडिट ने यही बताया कि लगभग साढ़े बारह हज़ार करोड़ जो है वो डिस्पर्स किए गए लिंक्ड एंटिटीज़ को, कुछ बहुत सारे लोगों को दिए गए। और सौ लोन केसेस जो हैं जो लगभग साढ़े आठ हज़ार करोड़ के हैं वो अभी भी पेंडिंग है। तो यहाँ पे जो लोन डिस्पर्स किया गया general purpose working capital loans जो दिए गए, उसने इस आर एच एफ एल के फाइनेंसेस को खत्म कर दिया। और ये लोन्स बाद में, ये क्योंकि लोन फर्जी दिए गए थे तो चुकाए नहीं गए, तो जब चुकाए नहीं गए तो खेल खत्म हो गया, बैंकरप्ट हो गया, ठीक है ना। और स्टॉक प्राइसेस अभी कंपनी कहाँ साठ रुपए पे ट्रेड कर रही थी, अब जीरो पॉइंट सेवन फाइव है, सब के सब चले गए हैं। तो ये लेक्चर था और बाकी कल के current Affairs कल। Thank you so much.